श्री शिवाय नमस्तु नमस्तु कभी हर्दय चित्त में अगर आजा चन्दन आत में लेकर केबल इस भाग को पकड़ कर भी आगर आप देवदिन महादेव को बेलपत्र समर्पित कर पहला प्रदोश यह हर महीने आता है जब आपके हर्दय में कभी कोई बात आ जाए कि बाबा आज मेरा मन ये कह रहा है और आपको सुनना है बाबा आपको सिकारना है बाबा आपको मेरे मन की बात जानना है बाबा बस हाथ में चन्दन लगाया बेलपत्री का भाग इस तरह से पकड़ कर शिव दिदेव महादेव से दिल से कहकर अशुक सुन्दरी वाली जो जगा होती है आपको बताया है अशुक सुन्दरी का जो स्थान होता ये शिवलिंग यहां अशुक सुन्दरी की जगा इस बेल पत्र को अशुक सुन्दरी वाली जगा पर जहां शिवलिंग है शिवलिंग की सा आजाएए यह अगला प्रदोष यह अगली शिवरात्री जवाती है मेरा महादेव आपकी मनों कामना का भाव पूर करता है यह शिवतत्व है कि इसको ओघड़ी कहते हैं ओघड़ी वो हिर्दाइचित को धारण करने वाद आनंद को समाहित करने वाद शंकर की भक्तिता का अपने जीवन में करी एक बाद उतार करकी अपने जीवन में जब भी कोई विश्वम समस्य आदर आकर खड़ी हो जाए और वो पारे रोए लिए बेल पत्री का व्रक्ष जिसकी जड़ में जाकर बेल पत्री का जो पेड़ होता है बेल पत्री के व्रक्ष जड़ में मारक जल समर्पित करकर एक बेल पत्री उस जड़के उपर रखकर कच्चा ज़ड़ सात्रा फिर जल चड़ा का लाल चंदन का पानी लाल चंदन का जल शिवजी को चड़ा का उसी भूमी की बेलपत्री के ब्रच्च की जड़ते पास की ही मिट्टी का तिलक लगाता आप अपने घर की और अगर जो कारे उलज रहा है उलजने का नामी नहीं दिया तो फिर किसी भी प्रदोश के रहे है किसी प्रदोश के रहे है प्रदोश कामना की पूर्ती करती है यह जो बेलपत्र होती है ना आप लोग समझ ना भैयो जितने लोग दिल से कथा सुनने आयो वो दिल से सुनिएगा समझिएगा शंकर वर्मान को चड़ाने पर दियत्ती की मनमान मचिच भल उनता होती है धतूरा चड़ा देने के बाद के कुछ चावल के दाने अक्षत के दाने उस धतूरे पर छोड़ देने से घर में आरेगी कोई पानभा है रोग कोई समस्मझा कोई तकलीफ मात्र धतूरा आपने शंकर भगवान को चड़ाया और उस पर थोड़े से आखे दाने चावल के उटे हुए नहीं सेगे दाने उस धतूरे पर चड़ा दिये हैं श्यूलिन के उपर हमारे घर में आने वादी बांधाय और रोग तकलीफ दुख घर से कोसो दूर हो जाता है अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक से और सस्क्राइब करें